नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे rajasthan gk के वन लाइनर क्वेश्चन के बारे में जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमारी वर्तमान प्रतियोगी परीक्षाओं में अक्सर ये सवाल पूछे जाते हैं बार बार। उन्हीं सवालों से जुड़े हुए आपके लिए लेकर आए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनको बार बार रिकॉल करने, जिससे आपके बेहतर कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम हो उसके अंदर बहुत ही उपयोगी है। साथियों, हम सबसे पहले बात करते हैं rajasthan के डूंगरपुर और बांसवाड़ा। डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी का नाम क्या है? तो ध्यान रखना माही नदी है। ये माही नदी है जो वहां पर बहती है, डूंगरपुर और बांसवाड़ा की सीमा बनाती है और उसे अलग करती है। यहाँ पर माही बजाज सागर बांध भी बना हुआ है साथियों। और ये rajasthan के दक्षिण की rajasthan के दक्षिण की गंगा भी कहलाती है साथियों। rajasthan में किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों। rajasthan में किसान आंदोलन का जो जनक माना जाता है वो विजय सिंह पथिक को माना जाता है। किसको माना जाता है साथियों? विजय सिंह पथिक को। साथियों अगला सवाल है, rajasthan के वोलोस्टोनाइट कहाँ पर पाया जाता है? ये सिरोही और डूंगरपुर के अंदर पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये राज ये सवाल rajasthan पुलिस, पटवारी, ग्राम सेवक, तमाम जो एग्जाम होते हैं rajasthan के कॉम्पिटिशन एग्जाम, उनमें तमाम सवाल एग्जाम के अंदर ये सवाल पूछे जाते हैं अक्सर। तो rajasthan में वोलोस्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? सिरोही और डूंगरपुर के अंदर। राज्य की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? साथियों यहाँ पर पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर rajasthan की कुल स्थलीय सीमा है। साथियों ध्यान रखना, rajasthan की स्थलीय सीमा पर यह सवाल पूछा गया है कि स्थलीय सीमा कितनी है, तो स्थलीय सीमा पाँच हज़ार नौ सौ बीस है। साथियों अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, गोकुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का भाग क्या कहलाता है? गोकुंदा और कुंभलगढ़ इन दोनों का जो पठारी भाग है उसको हम भोराट का पठार कहते हैं साथियों, भोराट का पठार कहते हैं। ये उदयपुर के अंदर आता है साथियों। तो गोकुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का जो भाग है वो भोराट का पठार कहलाता है। साथियों अगला सवाल बहुत ही वो वापस रिपीट हो रहा है, rajasthan के किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो विजय सिंह पथिक को माना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट। ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किस गीत से किया जाता है? तो ये गोरबंद नखराड़ो गीत आपने सुना होगा, ठीक है, वीणा के सीट के माध्यम से आपने देखा होगा। तो ऊंट के श्रृंगार के लिए गीत कौन सा? गोरबंद गाया जाता है। rajasthan का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग का नाम क्या है? सूती वस्त्र उद्योग। कौन सा उद्योग है साथियों? सूती वस्त्र उद्योग माना जाता है। rajasthan का सबसे संगठित उद्योग का नाम है सूती वस्त्र उद्योग माना जाता है। साथियों rajasthan के किस भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो दक्षिणी पूर्वी rajasthan का जो हमारा झालावाड़, कोटा, बूंदी, बारावाड़ वाला इलाका आता है, वहां पर rajasthan में सर्वाधिक वर्षा होती है।
साथियों यहाँ पर अगला बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, rajasthan में संभागों और जिलों की संख्या क्या है? बहुत ही कॉमन सवाल और सीधा सीधा सवाल पूछा जाता है साथियों, ध्यान रखना। rajasthan में संभागों और जिलों की संख्या सात और तैंतीस है, थर्टी थ्री है। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट या बहुत अक्सर सवाल पूछा जाता है, rajasthan की एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लंबी पाकिस्तान से लगी सीमा रेखा का नाम क्या है? रेड क्लिफ रेखा। कई बार ये किलोमीटर पूछ लिया जाता है साथियों और कई बार इसका नाम पूछा जाता है। rajasthan और पाकिस्तान से लगने वाली सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो रेड क्लिफ, जो एक अंग्रेज था उसके नाम पर ही ये हमारी रेखा का नाम पड़ा है रेड क्लिफ रेखा, और इसकी लंबाई है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर साथियों। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पर rajasthan में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं क्या कहलाती हैं? धूल भरी हवाएं क्या कहलाती हैं? तो ये ध्यान रखना, उसका नाम है लू। धूल भरी हवाएं जो rajasthan में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं हैं उनका क्या कहलाती हैं? लू कहलाती हैं। साथियों rajasthan के बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, rajasthan का कॉमन सवाल आता है ये, जो काफ़ी I Q level देखा देखा जाता है। rajasthan के किसी जिले में rajasthan के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तिरछापन देखिए हमारे rajasthan के सभी जिलों में देखने को मिलता है। क्यों मिलता है? सीधापन हमारे सिर्फ डूंगरपुर और बांसवाड़ा इलाके में देखने को मिलता है, क्योंकि हमारी कर्क रेखा जो गुजरती है वहीं पर कर्क रेखा और विषुवत रेखा और मकर रेखा पर, यहीं पर अब सूर्य की किरणें लंबवत होती हैं। बाकी जगह पर हमारी सूर्य की किरणें का तिरछापन होता है। तो आपको पता है कि हमारे कर्क रेखा हमारे डूंगरपुर बांसवाड़ा के मध्य से होकर गुजरती है, तो वहां पर कर्क रेखा के बाद जितना भी हमारा rajasthan का उत्तरी भाग होता है वहां पर सूर्य का किरणा किरणें तिरछापन होती हैं। लेकिन सर्वाधिक तिरछापन हमारा श्री गंगानगर में है, क्योंकि ये हमारे भारत rajasthan के उत्तर में स्थित है, इस वजह से सर्वाधिक तिरछापन कहाँ होगा? श्री गंगानगर के अंदर होगा। साथियों बहुत ही rajasthan की भौगोलिक स्थिति तेईस पॉइंट तेईस पॉइंट तीस डिग्री और तीस पॉइंट बारह उत्तरी अक्षांश डिग्री rajasthan का भौगोलिक स्थिति है। उनहत्तर पॉइंट तीस उत्तरी अक्षांश से अठहत्तर पॉइंट सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य rajasthan बसा हुआ है। साथियों rajasthan के क्षेत्रफल में कि, कितने भूभाग रेगिस्तान रेगिस्तान इलाका है? तो लगभग दो तिहाई, यानी दो तिहाई हमारा टोटल भूभाग का साथियों यहाँ रेगिस्तान, यानी हमारा तीन बयालीस दो उनचालीस जो क्षेत्रफल है rajasthan का, उसका दो तिहाई क्षेत्रफल हमारे यहाँ पर रेगिस्तानी पाया जाता है। साथियों साथियों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अगला कि क्षेत्रफल में भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो ध्यान रखना यहाँ दस पॉइंट फोर वन यानी प्रथम स्थान रखता है, दस पॉइंट इकतालीस बोल सकते हो, लेकिन इसको सही बोलने में आपको ये होगा दस पॉइंट फोर वन परसेंट ये हमारे भारत के क्षेत्रफल का टोटल क्षेत्रफल rajasthan का है। और इसमें हम प्रथम स्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा भारत का प्रथम स्थान है rajasthan का।
साथियों अगला सवाल है, rajasthan के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन है? तो श्रीगंगानगर है। और rajasthan का क्षेत्रफल इजराइल से कितना गुना बड़ा है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये हमारा सत्रह गुना बड़ा है साथियों। साथियों लच्छू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ध्यान रखना कथक से है। कथक से हमारा लच्छू महाराज का जो संबंध है किस शास्त्रीय नृत्य से है? कथक से है साथियों। साथियों अगला सवाल बहुत ही, rajasthan में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं कहलाती हैं, तो ध्यान रखना लू कहलाती है साथियों। अगला सवाल अगला बहुत ही, rajasthan की लंबाई कितनी है? पूर्व से पश्चिम आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण साथियों आठ सौ छब्बीस किलोमीटर है। यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है साथियों, कई बार rajasthan की लंबाई पूर्व से पश्चिम कितनी है तो आठ सौ उनसत्तर, उत्तर से दक्षिण rajasthan किस दिशा में बड़ा होता है? तो ध्यान रखना हमारा rajasthan पूर्व से पश्चिम दिशा में बड़ा है और हमारा उत्तर से दक्षिण स्थिति में हमारा छोटा नजर आता है। rajasthan के मेवाड़ और बाड़मेर बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। बाड़मेर ध्यान रखना, मेवाड़ और बाड़मेर के अंदर पुरुषों द्वारा सामूहिक वर्ताकार नृत्य को कहते हैं गेर नृत्य। कई बार ऐसा सवाल पूछ लिया जाता है साथियों कि जैसे rajasthan का एक ऐसा, rajasthan के मेवाड़ के अंदर ऐसा सामूहिक पुरुषों द्वारा सामूहिक वर्ताकार नृत्य किया जाता है, वैसा का वैसा rajasthan के और किस जिले में किया जाता है, तो ये सवाल भी ऐसे पूछा जाता है साथियों बाड़मेर। कई बार ऐसा सवाल भी पूछा जाता है साथियों कि जब मेवाड़ के अंदर जो गेर नृत्य किया जाता है वो और कौन से जिले में गेर नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है, तो ध्यान रखना बाड़मेर में। सवाल किसी भी प्रकार से एंगल से पूछा जा सकता है क्योंकि वर्तमान प्रतियोगी परीक्षाओं के अंदर एनालिटिकल सवाल पूछे जाते हैं प्रिय विद्यार्थियों। साथियों साथियों हम बात करते हैं आगे, rajasthan के किस क्षेत्र में होली के अवसर पर पुरुषों द्वारा हाथों में चंग लेकर वर्ताकार नृत्य किया जाता है? तो ध्यान रखना शेखावाटी में। शेखावाटी के अंदर हमारा होली के अवसर पर पुरुषों द्वारा हाथों में चंग लेकर वर्ताकार नृत्य किया जाता है। ध्यान रखना शेखावाटी क्षेत्र हमारा चूरू झुंझुनू सीकर, ये हमारा शेखावाटी क्षेत्र आता है और यहाँ पर हाथों में चंग लेकर वर्ताकार नृत्य किया जाता है पुरुषों द्वारा। साथियों यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि कौन थे? ये आपने आप हिंदी, यदि आपने हिंदी आपका पास विषय था या हिंदी आपके लिटरेचर आपके विषय रहा है तो वहां आपने अवश्य ही सूर्यमल मिश्रण का नाम जरूर सुना होगा। उनकी पद्य और गद्य कविताओं के बारे में आप जरूर पढ़ा होगा। तो rajasthan के बूंदी महाराव राम सिंह दरबारी कवि कौन थे? सूर्यमल मिश्रण थे। और कवि सूर्यमल मिश्रण ने ने किस रचना को बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह हाड़ा, जो सुरजन सिंह हाड़ा थे, उनकी उपलब्धियों का वर्णन किया था? तो वो था वंश भास्कर। वंश भास्कर ये सूर्यमल मिश्रण द्वारा लिखित रचना है। साथियों यहाँ पर सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है, वंश भास्कर किसके द्वारा लिखी गई है? कवि सूर्यमल मिश्रण के द्वारा लिखी गई है। और वंश भास्कर में किसके बारे में लिखा गया है? तो ध्यान रखना राव सुरजन सिंह हाड़ा के बारे में लिखा गया साथियों। अगला सवाल, हमारे rajasthan में हमीर रासो और हमीर महाकाव्य, हमीर काव्य की रचना किसने की थी? बहुत ही अच्छा सवाल।
कि हमीर रासो और हमीर काव्य की रचना किसने की थी? तो ध्यान रखना सारंगदेव ने की थी। साथियों अगला सवाल है खुमान रासो, खुमान रासो ग्रंथ की रचना किसने की थी? दलपति विजय ने। दलपति विजय ने हमारे खुमान रासो की रचना की थी। साथियों अगला सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण, बिसलदेव की प्रेमिका राजमती, बिसलदेव की प्रेमिका राजमती कहाँ के शासक की पुत्री थी? तो ध्यान रखना मालवा, मालवा की थी। यानी बिसलदेव की प्रेमिका राजमती कहाँ की शासक की पुत्री थी? मालवा की थी। साथियों अगला, हाला जालारी कुंडलियां की रचना किसने की थी? तो ध्यान रखना ईश्वरदास ने की थी। हाला जालारी कुंडलियों की रचना किसने की थी? ईश्वरदास ने की थी। साथियों साथियों अगला सवाल बहुत ही, अग्नि नृत्य का उद्गम rajasthan के किस जिले में हुआ? तो ध्यान रखना अग्नि नृत्य हमारा जैसलमेर के अंदर हुआ। अग्नि नृत्य का उद्गम rajasthan के किस जिले में हुआ? जैसलमेर में हुआ। rajasthan के लोक संत पीपा के बचपन का नाम क्या था? तो ध्यान रखना बचपन का नाम प्रताप सिंह था। rajasthan के लोक संत बच पीपा का बचपन का नाम क्या था? प्रताप सिंह था। साथियों अगला बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, मुस्लिम संप्रदाय में पैगंबर हजरत मोहम्मद के जन्म की याद में कौन सा त्यौहार मनाते हैं? तो ध्यान रखना बराफात। बराफात तैयार मनाया जाता है और यह अभी आज ही हमारा बराफात तैयार है। तो मुस्लिम संप्रदाय के पैगंबर हजरत मोहम्मद की जन्म की याद में ये मनाया जाता है। साथियों हम बात करते हैं रण नामक नृत्य, जिसमें पुरुष हाथों में तलवार लेकर नृत्य करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, देखिए ध्यान से। रण नामक रण नामक नृत्य है, ये कौन सा नामक है नृत्य? रण नामक नृत्य है जिसमें पुरुष हाथों में लेकर तलवार लेकर, ये यहाँ पर भी सीधा सवाल बन सकता है, नृत्य करते हैं। और rajasthan के किस क्षेत्र में किया जाता है? तो ध्यान रखना मेवाड़ क्षेत्र में। साथ ही यहाँ पर सवाल ऐसा भी पूछा जा सकता है कि मेवाड़ क्षेत्र में पुरुष हाथों में तलवार लेकर जो नृत्य करते हैं उसका क्या नाम है? तो रण नामक नृत्य। साथ ही ये भी सवाल पूछा गया जिस प्रकार से कि मेवाड़ क्षेत्र में रण नामक नृत्य पुरुषों में क्या हाथ में लेकर नृत्य करते हैं? तो ध्यान रखना तलवार लेकर नृत्य करते हैं। यह सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है साथियों कि मेवाड़ क्षेत्र में रण नामक नृत्य कौन करते हैं? तो ध्यान रखना पुरुष करते हैं। सवाल किसी भी एंगल से घुमाया जा सकता है प्रिय साथियों, यहाँ पर कोई भी सवाल कैसे, लेकिन आपको हर सवाल का प्रत्युत्तर देने की क्षमता आपके अंदर विकसित होनी चाहिए, तभी वो मैं अपन रण क्षेत्र में अपना अच्छा प्रदर्शन कर सकता है। आपके लिए वर्तमान में रण क्षेत्र वो है प्रतियोगी परीक्षा, जहां पर हजारों लाखों की भीड़ उतरती है और उस भीड़ में आप अपना परचम कैसे लहरा पाते हैं, ये ही आपके लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है साथियों। श्रीमती फलकूबाई rajasthan की किस नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना थी? चरी नृत्य की। किसकी थी? चरी नृत्य की। ध्यान रखना श्रीमती फलकूबाई rajasthan के किस नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? तो ध्यान रखना चरी नृत्य। चरी नृत्य बहुत ही महत्वपूर्ण। rajasthan का चरी नृत्य किस समाज की महिलाओं द्वारा किया जाता है? साथियों गुज्जर जाति की महिलाओं द्वारा। ये गुज्जर जाति की महिलाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। चरी के ऊपर चरी रखकर नृत्य किया जाता है साथियों। और ये ध्यान रखना, इस चरी नृत्य में कौन सी rajasthan की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? तो उसका नाम है फलकूबाई। साथियों अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, ऊंट समारोह में आयोजन, ऊंट समारोह का आयोजन rajasthan के किस जिले में किया जाता है? ये बीकानेर के अंदर किया जाता है साथियों। कहाँ किया जाता है? बीकानेर के अंदर। अगला सवाल, rajasthan में महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा आपको पता है एक शासक भी था और इसके अलावा अपन बात करते हैं ये ऐतिहासिक एक कवि भी था। तो महाराणा कुंभा ने रचित कुछ ऐतिहासिक नाटकों में rajasthan की किस बोली का प्रयोग किया हुआ? ज्यादातर कौन सी बोली का? मेवाड़ी, मेवाड़ी भाषा का प्रयोग किया है अपने rajasthan. राजस्थान महाराणा कुंभा ने जितने भी जो ग्रंथ रचे हैं, कुछ ऐतिहासिक नाटक रचे हैं, ग्रंथ रचे हैं, उनमें ज्यादातर मेवाड़ी भाषा का प्रयोग किया है। साथियों rajasthan में स्त्रियों द्वारा पहना जाने वाला कमर से एड़ी तक का ऐसा कौन सा वस्त्र है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि कमर से एड़ी तक की लंबाई का वस्त्र कौन सा है साथियों? घाघरा। ये rajasthan की वेशभूषा की शान कहलाती है, rajasthan के राजपूती शान कहलाती है घाघरा, और वो घाघरा हमारे rajasthan में महिलाओं द्वारा पहना जाता है। साथियों rajasthan में थार महोत्सव का आयोजन rajasthan के किस जिले में होता है? तो ध्यान रखना बाड़मेर में। थार महोत्सव कहाँ होता है साथियों? rajasthan के किस जिले में होता है? बाड़मेर में होता है साथियों। साथियों rajasthan में तीजो उत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? तीजो उत्सव जयपुर में होता है साथियों। तीजो उत्सव कहाँ होता है? तीज का उत्सव जो है वो कहाँ मनाया जाता है साथियों? जयपुर में, जयपुर में मनाया जाता है। साथियों अगला सवाल है, ब्रज महोत्सव का आयोजन rajasthan के किस जिले में है? भरतपुर में। rajasthan का अपन बात करते हैं ब्रज महोत्सव का आयोजन किस जिले में है साथियों? भरतपुर के अंदर है। बहुत इंपॉर्टेंट। rajasthan के किस जिले में मरु महोत्सव, मरु महोत्सव बहुत इंपॉर्टेंट, मरु महोत्सव का आयोजन होता है rajasthan में, तो वो होता है साथियों जैसलमेर के अंदर है। साथियों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अगला, rajasthan में शरद महोत्सव, शरद महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ध्यान रखना माउंट आबू में मनाया जाता है शरद महोत्सव। साथियों अगला सवाल, rajasthan के किस शहर में हाथी समारोह मनाया जाता है? हाथी समारोह साथियों जयपुर में मनाया जाता है। ये आज की क्लास के इतने चौवालीस सवाल थे जिन पर हमने चर्चा की थी। उम्मीद है साथियों बहुत ही सारे के सारे सवाल इंपॉर्टेंट हैं और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कीजिए, आने वाली हर क्लास का वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। और हमारा सिलसिला शुरू हो चुका है और धीरे धीरे कारवां बनता जाएगा और हम आपकी मंजिल के पास पहुंचते जाएंगे साथियों। तो हम इस मंजिल में, इस कारवे में आप शामिल होइए, हम आपके सफलता के साथी बनकर आपके साथ चलते रहेंगे और आपको किसी भी प्रकार का कोई भी समस्या हो या किसी भी प्रकार पढ़ाई से संबंधित कोई सवाल पूछना हो या तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिए। और आपको अगला किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए उस पर भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपका उससे संबंधित टॉपिक पर आपको वीडियो उपलब्ध कराने का प्रयास करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।